गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज का हमारा सब्जेक्ट है हिंदी और इसमें हम आज अध्याय दूसरा पढ़ेंगे बच्चों की पहल। तो यहाँ मैं आपको इस चैप्टर का पढ़ा के अच्छे से मीनिंग समझाऊँगी और फिर इसके क्वेश्चन आंसर की वर्कशीट आपको दूँगी जो आपको अपने बुक में नोटबुक में नोट डाउन करनी है ओके तरुण कक्षा दो का छात्र है। वह बहुत होशियार है। इस बार वह गर्मी की छुट्टियों में अपने दादाजी के गाँव आया है। यानी कि इसमें एक तरुण नाम का एक लड़का है, उसके बारे में बात हो रही है कि वह कक्षा सेकंड का छात्र है और वह पढ़ने में बहुत ही होशियार मतलब इंटेलिजेंट है। इस बार वह गर्मी छुट्टियों में कहाँ गया? अपने दादाजी के गाँव गया था। गाँव में चारों तरफ़ हरे भरे वृक्ष हैं। वृक्ष मतलब पेड़ हैं, चारों तरफ़ हरे भरे वृक्ष हैं। किंतु गाँव में स्वच्छता का बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखा गया है। अब उसने तरुण ने क्या कहा कि स्वच्छता बिल्कुल गाँव में स्वच्छता है ही नहीं। स्वच्छता मतलब साफ़ सफ़ाई बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ जगह जगह कीचड़ और गंदगी फैली है। बच्चे खेलना चाहते हैं पर कहाँ खेले? ऐसा कोई स्थान नहीं जहाँ गंदगी नहीं हो। इसमें हम बच्चे दुखी हो रहते हैं। अब वो क्या तरुण कह रहा है कि बच्चे खेलना चाहते हैं लेकिन खेल नहीं सकते। क्यों नहीं खेल सकते? क्योंकि हर जगह गंदगी, कीचड़ वगैरह ही था, इसलिए वे कहीं खेल नहीं सकते थे। तो इससे सब बच्चे दुखी रहते हैं। एक दिन हम सब मैदान में इकट्ठा हुए। अब तरुण ने क्या बोला कि एक दिन हम सब एक मैदान में इकट्ठा हुए और हमने सोचा कि यदि यह गंदगी दूर हो जाए तो कितना अच्छा होगा, ठीक है? मैं परी से कहूँगी कि रात में आकर अपने जादुई छड़ी से हमारे गाँव को साफ़ सुथरा तथा सुंदर बना दे। कनिका ने कहा, अब जो जितने भी सारा, जितने भी बच्चे थे, उनमें एक लड़की थी कनिका नाम की, उसने कहा कि मैं एक परी से कहूँगी कि रात में आकर वो अपनी जादुई छड़ी को हमारे गाँव में फैला दे तो वो इससे गाँव साफ़ सुथरा और सुंदर हो जाएगा। तो ये सुनकर सब बच्चे हंसने लगे। तरुण बोला, कहीं पर परियाँ भी गाँव की सफ़ाई करती हैं, हमें ही कुछ करना चाहिए, ठीक है? सबने मिलकर गाँव साफ़ करने की एक योजना बनाई। अब सब बच्चे मिले हुए थे, वहाँ मिल गए थे तो उनने क्या बनाई? एक योजना बनाई। दूसरे दिन प्रातः बच्चों ने गाँव में प्रभात फेरी निकाली, यानी कि प्रभात मतलब सुबह सुबह फेरी, यानी कि रैली निकालते हैं ना सब बच्चे मिलके कुछ ना कुछ आ, कोई भी टॉपिक होता है उसके अगेंस्ट में कुछ बात करते हैं तो वो होती है रैली निकालना। उनके हाथों में तख्तियाँ फावड़े और कुदाले थी ठीक है? फावड़े होती है जो मिट्टी मिट्टी को खोदने के लिए होता है फावड़ा कुदाले जो होती है वो भी वही काम करती हैं। उन्होंने घूम घूम कर नारे भी लगाए। प्रभात फेरी मतलब आप गलियों गलियों में घूम घूम के और नारे लगा रहे हो। हमारा गाँव कैसा हो, स्वच्छ भी हो और सुंदर भी। सड़कें, गलियाँ और मकान सब भी स्वच्छ भी और सुंदर भी। मतलब वो क्या कह रहे हैं नारे नारे लगाते हुए कि हमारा गाँव सुंदर भी हो और स्वच्छ भी हो। जो सड़कें हैं, गलियाँ हैं, मकान हैं, वो सब स्वच्छ और सुंदर हो। ये नारियाँ, नारे वो लगा रहे हैं अपनी तख्तियों पे लिख के और हाथों में उनके कुदाले हैं, फावड़े हैं, इस तरीके से वो नारे लगा रहे हैं। इसके बाद स्कूल के रास्ते पर पहुँचे। उन्होंने फावड़े से कीचड़ हटाना शुरू किया। छोटी छोटी कुदालों से नाली बना दी। अब उन्होंने क्या करा, जो फावड़ा होता है उससे कीचड़ को साइड में करते गए और छोटी छोटी सी कुदालों से नालियाँ बना दी जिससे गंदगी साफ हो। रुका हुआ पानी नाली में चला जाए, चला गया। अब जितना भी पानी कीचड़ की वजह से रुका हुआ था तो उन्होंने वो कीचड़ हटाया और छोटी छोटी नालियाँ बना दी जिससे वो जितना भी पानी था उसमें कीचड़ के सहारे वो सारा धीरे धीरे निकल गया और गाँव थोड़ा साफ हो गया। तब तक गाँव के बहुत से लोग आ गए। बच्चों का काम देखकर भी वे वे भी सफ़ाई में लग गए। गाँव के जितने भी लोग थे आसपास के, वो भी वहाँ आ गए और बच्चों के बच्चों का काम देखे वो भी उसमें मिल गए सफ़ाई करने में। खेल के मैदान को भी साफ़ सुथरा कर दिया, ठीक। गड्ढों में मिट्टी भरकर उन्हें एक सा कर दिया। जितने भी गड्ढे भरे हुए थे, जैसे उसमें पानी भर जाता था तो कीचड़ हो जाता था, तो उनने उनको ऊपर से मिट्टी भर के कवर कर दिया, ठीक है। ग्राम प्रधान जी, यानी कि जो सरपंच होता है एक गाँव का, ठीक है, उन, उन्होंने कहा, बच्चों तुमने हमें रास्ता दिखाया है। मतलब उन्होंने, बच्चों ने किस तरह का काम किया कि मिट्टियाँ, मिट्टी हटा दी, कीचड़ हटा दिया, नालियाँ बना दी, इतना अच्छा काम किया। तो ग्राम पंचायत ने क्या कहा उन बच्चों से कि तुमने हमें एक नया रास्ता दिखाया है, हम सब मिलकर गाँव को सुंदर बनाएँगे, ठीक है। तो ये कहा उन्होंने ग्राम पंचायत जी ने सारे गाँव वालों से कि हम एक सुंदर गाँव बनाएँगे, पेड़ पौधे भी लगाएँगे, तुम सब आराम से अच्छी तरह पढ़ना और खूब खेलना। बच्चों की पहल से गाँव स्वच्छ और सुंदर नजर आने लग गया। अब बच्चों ने इतना काम किया उसमें तो वो गाँव सुंदर हो गया, स्वच्छ हो गया, उसमें कीचड़ गंदगी सब खत्म हो गई। हमारे गाँव का चयन आदर्श गाँव में हुआ, यानी कि सफाई के मामले में हमारे गाँव का चयन हुआ। एक समारोह में जिला अधिकारी द्वारा हमें पुरस्कार भी दिया गया। पुरस्कार मतलब आप कोई अच्छा काम करते हैं, किसी भी लेवल पर पढ़ाई में अच्छा काम कर, पढ़ाई, अच्छी पढ़ाई करोगे तो उसमें आपको इनाम मिलेगा, कोई काम अच्छा करोगे तो उसमें आपको इनाम मिलेगा। तो इसी तरीके, जिस तरीके से बच्चों ने गाँव की सफाई करके उन्होंने एक अच्छा काम किया तो उनको जिला अधिकारी से पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया, ठीक है। आपको ये चैप्टर का मीनिंग समझ में आया? अब मैं इसके क्वेश्चन आंसर की वर्कशीट आपको बताती हूँ कैसे करनी है। डेट और डे मेंशन करेंगे आप, फिर अध्याय सेकंड बच्चों की पहल लिखेंगे। शब्दार्थ में मैंने शब्दार्थ लिखे हैं कि रास्ते का मतलब क्या होता है, मार्ग, योजना का मतलब काम करने का विचार, किस तरीके से हमको कौन सा काम करना उसकी योजना बनाना। ये मैंने इस तरीके से शब्दार्थ लिखे हैं, वो आपको लिखना है। अब है सही उत्तर पर राइट का निशान लगाइए। गर्मियों की छुट्टियों में तरुण किसके गाँव आया था? तो जैसे मैंने आपको यहाँ पे ऑप्शन दे रखे हैं, दादाजी के, नाना जी के या मौसी मौसी जी के। तो किसके गाँव आया था? जैसे दादाजी के आया था। तो आपको यहाँ ऐसे राइट टिक लगाना है। बच्चों ने गाँव में प्रभात फेरी कब निकाली? सुबह निकाली, शाम को निकाली या दोपहर को निकाली? तो प्रभात मतलब होता है सुबह, यानी कि सुबह उन्होंने फेरी निकाली। तो आपको सुबह सुबह पर राइट टिक लगाना है। बच्चों को पुरस्कार किसके द्वारा दिया गया? जिला अधिकारी के द्वारा, अध्यापक के द्वारा या वैज्ञानिक द्वारा? तो मैंने अभी आपको लास्ट में ही बताया था किसके द्वारा दिया गया था उनको पुरस्कार, जिला अधिकारी के द्वारा। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। गाँव के बच्चे क्यों दुखी रहते थे? क्योंकि गाँव में गंदगी और कीचड़ होने के कारण वह दुखी रहते थे। तो आपको इस तरीके से क्वेश्चन और इस तरीके से बोल बोल के आंसर्स भी लिखने हैं, जिससे आपको लिख, लिखे, लिख भी सको अच्छे से और आपको याद भी हो सके। कनिका ने गंदगी देखकर बच्चों से क्या कहा? कनिका ने गंदगी देखकर बच्चों से कहा कि मैं परी से कहूँगी कि रात में आकर अपनी जादुई छड़ी से हमारे गाँव को साफ़ सुथरा और सुंदर बना दे, ठीक है? अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चों ने क्या योजना बनाई? बच्चों ने गाँव में प्रभात फेरी निकालने की योजना बनाई, ओके? गाँव के प्रधान ने बच्चों से क्या कहा? गाँव के प्रधान ने बच्चों से कहा कि तुमने हमें रास्ता दिखाया है, हम सब मिलकर गाँव को सुंदर बनाएँगे, ठीक है? बच्चों की पहल का क्या परिणाम हुआ? बच्चों की पहल से गाँव स्वच्छ सुंदर नजर आने लगा। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। जैसे मैंने क्वेश्चन लिखा है वैसे आपको क्वेश्चन और आंसर दोनों लिखने हैं और आपको अच्छे से बोल बोल कर लिखने हैं जिससे आपको वो चीज़ याद भी हो जाए। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। बच्चों ने गाँव में निकाली, तो मैंने डैश में प्रभात फेरी निकाल लिखा है, तो आपको इसी तरीके से नोट डाउन करना है। बच्चों के हाथों में तख्तियाँ, फावड़े और कुदालें थी, तो जिसे डैश में फावड़े और कुदाले, ये डैश में था, तो मैंने अभी तो फिल कर दिया। जब रिवीजन शीट होगी तो मैं आपको फिल करके नहीं दूंगी, तो आपको ऐसे अंडरलाइन भी करनी है। बच्चों ने फावड़े से कीचड़ हटाना शुरू कर दिया। छोटी छोटी कुदालों से नाली बना दी। गड्ढों में मिट्टी भरकर उन्हें एक सा कर दिया। तो इनने जिस पे अंडरलाइन लगा रखी है उस पर आपको भी अंडरलाइन लगानी है। अब है थोड़ा सा मैंने पढ़िए, समझिए और लिखिए, यानी भाषा ज्ञान दिया है। तो जैसे परी है तो उसका परी मतलब एक परी यानी कि सिंगल। अब उसको हम प्लूरल में जब बहुवचन में कर देंगे तो हो जाएगी परियां। एक वचन मतलब परी और परियां मतलब बहुत सारी परियां। गली मतलब एक गली और गलियां मतलब बहुत सारी गलियां। छड़ी मतलब एक छड़ी और छड़ियां मतलब बहुत सारी छड़ियां। इसी तरीके से कली और कलियां, तख्ती और तख्तियां, नाली और नालियां। इस तरीके से आपको ये नोट डाउन करना है, ठीक है। Okay, thank.